C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक Saamajik Evam Rajneetik Jeevan-1। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय आठ, जिसका शीर्षक है Gramin Kshetra Mein Aajeevika, पृष्ठ पचहत्तर से पृष्ठ सत्तासी तक। तो आइए सुनते हैं अध्याय आठ, Gramin Kshetra Mein Aajeevika, पृष्ठ पचहत्तर। इकाई चार, आजीविकाएँ। इस पृष्ठ पर ग्रामीण परिवेश को दर्शाते हुए चार चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में केशकर्तनालय में बैठे कुछ व्यक्ति अपने बाल कटवा रहे हैं। दूसरे चित्र में Khet में कटाई का काम करते हुए कुछ Mazdoor दिखाई दे रहे हैं। तीसरे चित्र में एक बैंक का दृश्य दिखाया गया है, जिसमें पैसा जमा करते हुए कुछ व्यक्ति दिखाए गए हैं। चौथे चित्र में हाट का दृश्य दिखाया गया है, जिसमें लोग सब्जियाँ खरीद रहे हैं। पृष्ठ छिहत्तर रिक्त दिया गया है। पृष्ठ सतहत्तर। अध्याय आठ, Gramin Kshetra Mein Aajeevika. पहले पाठ में हमने अपने जीवन में मौजूद अनेक तरह की विविधताओं पर नजर डाली। हमने इस पर भी विचार किया कि अलग-अलग क्षेत्रों में रहने से वहाँ के लोगों के काम धंधे पर कैसे असर पड़ता है। वहाँ पर पाए जाने वाले पेड़-पौधे, वहाँ की फसलें या दूसरी चीजें किस तरह उनके लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। इस पाठ में हम ये देखेंगे कि गाँव में लोग किन विभिन्न तरीकों से अपनी Aajeevika चलाते हैं। पहले दो पाठों की तरह यहाँ भी हम इसकी पड़ताल करेंगे कि क्या लोगों के पास Aajeevika चलाने के समान अवसर उपलब्ध हैं या नहीं। उनके जीवन की परिस्थितियाँ एक दूसरे से कितनी मिलती-जुलती हैं और वे किन समस्याओं का सामना करते हैं, इसे भी हम देखेंगे। इस पृष्ठ पर ग्रामीण परिवेश को दर्शाता एक चित्र दिखाया गया है और उसके नीचे उससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं।
ऊपर दी गई तस्वीरों में जो लोग काम करते हुए दिख रहे हैं, उस काम का वर्णन कीजिए। खेती से जुड़े कामों को अलग कीजिए और जो काम खेती से जुड़े हुए नहीं हैं, उनकी एक सूची बनाइए। आपने Gramin Kshetra में लोगों को कई तरह के काम करते हुए देखा है। उनमें से कुछ का चित्र बनाकर उनके बारे में लिखिए। पृष्ठ अठहत्तर। कलपट्टू गांव। तमिलनाडु में समुद्र तट के पास एक गांव है कलपट्टू। यहां लोग कई तरह के काम करते हैं। दूसरे गांवों की तरह यहां भी खेती के अलावा कई काम होते हैं, जैसे टोकरी, बर्तन, घड़े, ईंट, बैलगाड़ी इत्यादि बनाना। कलपट्टू में कुछ लोग नर्स, शिक्षक, धोबी, बुनकर, Naai, साइकिल ठीक करने वाले और Lohar के रूप में अपनी सेवाएं देते हैं। यहां कुछ दुकानदार एवं व्यापारी भी हैं। जो मुख्य गली है वो बाजार की तरह दिखती है। उसमें आपको तरह-तरह की कई छोटी दुकानें दिखेंगी, जैसे चाय, Sabzi, Kapde की दुकान तथा दो दुकानें Beej और Khaad की। चार दुकानें चाय की हैं, जहां टिफिन भी मिलता है। यहां टिफिन का मतलब है खाने पीने की हल्की फुल्की चीजें, जैसे सुबह इडली, डोसा व उपमा मिलता है और शाम के नाश्ते में वड़ा, बोंडा व मैसूर पाक मिलता है। चाय की दुकानों के पास एक कोने में एक Lohar का परिवार रहता है। उसके घर में ही लोहे की चीजें बनाने का काम होता है। बगल में साइकिल की मरम्मत की एक दुकान है। वहां साइकिल किराए पर भी मिलती है। गांव में दो परिवार Kapde धोकर अपनी Aajeevika चलाते हैं। कुछ लोग पास के शहर में जाकर मकान बनाने और लॉरी चलाने का काम करते हैं। गांव छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरा हुआ है। सिंचित जमीन पर मुख्यतः Dhaan की खेती होती है। ज्यादातर परिवार खेती के द्वारा अपनी Aajeevika कमाते हैं। यहाँ Aam और नारियल के काफी बाग हैं। कपास, गन्ना और केला भी उगाया जाता है। आइए कुछ लोगों से मिलें जो कलपट्टू के खेतों में काम करते हैं और देखें कि हम उनकी Aajeevika के बारे में क्या सीख सकते हैं।
इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र दिखाया गया है जिसमें पानी से भरे हुए एक Khet में कुछ लोग काम कर रहे हैं। इस चित्र के नीचे लिखा है, Dhaan की रोपाई कमर तोड़ काम होता है। पृष्ठ उनासी। Tulsi. हम सब यहाँ रामलिंगम की जमीन पर काम करते हैं। उसके परिवार के पास कलपट्टू में बीस एकड़ Dhaan के Khet हैं। शादी से पहले भी मैं मायके में Dhaan के खेतों में ही मजदूरी करती थी। यहाँ सुबह साढ़े आठ बजे से शाम साढ़े चार बजे तक काम करती हूँ। रामलिंगम की पत्नी करुथम्मा काम की निगरानी करती है। साल में कुछ ही मौके ऐसे होते हैं जब मुझे नियमित रूप से मजदूरी मिलती है। ये उन मौकों में से एक है। मैं Dhaan रोप रही हूँ। जब Dhaan की फसल थोड़ी बढ़ जाएगी तो रामलिंगम हमें निराई के लिए और बाद में कटाई के लिए बुलाएगा। जब मैं कम उम्र की थी तो निराई कटाई का काम आसानी से कर लेती थी, लेकिन अब जैसे जैसे उम्र हो रही है मुझे झुककर काम करने और देर तक पानी में पैर डुबोए रहने से तकलीफ होती है। रामलिंगम एक दिन का चालीस रुपया मजदूरी देता है। मेरे गांव में मजदूरी के रेट से ये थोड़ा कम है, फिर भी मैं मजदूरी के लिए यहीं आती हूं। रामलिंगम पर मुझे भरोसा है कि काम होने पर वो मुझे ही बुलाएगा। बाकी लोगों की तरह वो आस पड़ोस के गांवों में सस्ते Mazdoor ढूंढने नहीं जाता। मेरा पति रमन भी एक Mazdoor है। हमारे पास कोई जमीन नहीं है। साल के इन महीनों में वो खेतों में कीड़ों की दवाई छिड़कता है। जब खेतों में कोई काम नहीं मिलता तो उसे पास की खान से पत्थर या नदी से बालू ढोने का काम मिल जाता है। ये पत्थर और बालू पास के शहरों में मकान बनाने के लिए ट्रक से लाए जाते हैं। Khet में काम करने के अलावा मैं घर का सारा काम करती हूं। मैं घर में सबके लिए खाना बनाती हूं, Kapde धोती हूं और सफाई करती हूं। दूसरी औरतों के साथ जाकर जंगल से लकड़ी भी लाती हूं। गांव से करीब एक किलोमीटर दूर बोरवेल है, जहां से पानी लेकर आती हूं। मेरा पति घर का सामान जैसे साग Sabzi खरीदने में मेरी मदद करता है।
इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र दिखाया गया है। ये एक चक्र है जिसमें साल के बारह महीनों को अलग-अलग खानों में दिखाया गया है। साथ ही इस चक्र में Tulsi द्वारा किए जाने वाले काम लिखे गए हैं। कटाई, निराई, रोपाई, बीड़ा बनाना। इस चित्र के नीचे आपसे एक प्रश्न पूछा गया है, क्या Tulsi को साल भर कमाई के मौके मिलते हैं? ऊपर दिए गए चित्र के आधार पर बताइए। पृष्ठ अस्सी। हमारी दो बेटियाँ हमारे जीवन की खुशी हैं। दोनों ही स्कूल जाती हैं। पिछले साल एक बेटी बीमार पड़ गई थी तो उसे शहर के अस्पताल ले जाना पड़ा। हमने उसके इलाज के लिए रामलिंगम से उधार लिया था और उस उधार को चुकाने के लिए हमें अपनी गाय बेचनी पड़ी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पीले रंग के बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। एक, Tulsi के काम का विवरण दीजिए। ये रमन के काम से कैसे अलग है? दो, Tulsi को अपने काम के लिए बहुत कम पैसा मिलता है। आपकी समझ में खेतों में काम करने वाले मजदूरों को कम पैसे पर काम क्यों करना पड़ता है? तीन, आपके क्षेत्र में या पास के गाँव में कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं? वहाँ खेतीहर Mazdoor किस तरह का काम करते हैं? चार, अगर Tulsi के पास खेती की ज़मीन होती तो उसकी कमाई यानी Aajeevika के तरीके कैसे अलग होते? चर्चा कीजिए। जैसा कि आपने Tulsi की कहानी में पढ़ा, ग्रामीण इलाकों में गरीब परिवारों का बहुत सारा समय पानी और जलावन की लकड़ी लाने व जानवर चराने में बीतता है। इन कामों से कोई पैसा नहीं मिलता है, लेकिन गरीब परिवारों में ये काम बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। वे मजदूरी से जो थोड़ा सा पैसा कमाते हैं, उससे गुजारा नहीं होता। घर चलाने और ज़िंदगी बसर करने के लिए इन कामों को करना पड़ता है। हमारे देश के ग्रामीण परिवारों में से करीब 40 प्रतिशत खेतीहर Mazdoor हैं। कुछ के पास ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़े हैं, बाकी Tulsi की तरह भूमिहीन हैं। कई बार जब पूरे साल उन्हें काम नहीं मिलता तो मजबूरन काम की खोज में उन्हें दूर दराज के इलाकों में जाना पड़ता है। इस तरह का पलायन कुछ विशेष मौसमों में ही होता है। शेखर, हमें ये धान अपने घर लेकर जाना है। मेरे परिवार ने अभी-अभी फसलों की कटाई पूरी की है। हमारे पास बस दो एकड़ जमीन है। हम अपने Khet का सारा काम खुद ही कर लेते हैं। मैं कई बार कटाई के समय दूसरे छोटे किसानों की मदद ले लेता हूं और बदले में उनके खेतों में कटाई करवा देता हूं। व्यापारी मुझे उधार पर Beej और Khaad देता है। इसे चुकाने के लिए मुझे थोड़े कम दामों पर उसे धान बेचना पड़ता है। अगर बाजार में बेचूं तो ज्यादा पैसे मिल जाएंगे, लेकिन मुझे उधार भी तो चुकाना है। व्यापारी ने किसानों को याद दिलाने के लिए अपना एजेंट भेजा है कि जिन किसानों ने उधार लिया है वे उसी को अपना धान बेचें। मुझे अपने Khet से साठ बोरी धान मिलेगा। इनमें से कुछ से मैं अपना उधार चुका दूंगा और बाकी घर में लग जाएगा। पृष्ठ इक्यासी। लेकिन मेरे हिस्से में जो आता है वो सिर्फ आठ महीने तक ही चल पाता है। इसलिए मुझे और पैसा कमाने की जरूरत पड़ती है। इसके लिए मैं रामलिंगम की चावल की मिल में काम करता हूं। वहां मैं पड़ोसी गांव के किसानों से धान इकट्ठा करने में उसकी मदद करता हूं। हमारे पास एक संकर गाय भी है। उसका दूध हम यहीं की सहकारी समिति में बेच देते हैं। इससे रोज के खर्चों के लिए थोड़ा और पैसा मिल जाता है। इस पृष्ठ पर नीचे दो पीली लाइनों के बीच शेखर और Tulsi के बारे में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। शेखर का परिवार क्या काम करता है? आपके विचार से शेखर दूसरे मजदूरों को अपने Khet पर काम करने के लिए क्यों नहीं लगाता? शेखर शहर के बाजार में अपना धान क्यों नहीं बेच पाता? शेखर की बहन मीना ने भी व्यापारी से उधार लिया था, परंतु वो अपना धान उसको नहीं बेचना चाहती। उसने व्यापारी के एजेंट से कहा कि वो अपना उधार चुका देगी। मीना और व्यापारी के एजेंट के बीच में इसको लेकर क्या बातचीत हुई होगी, दोनों के तर्कों को लिखिए। शेखर और Tulsi के जीवन में क्या समानताएं हैं और क्या अंतर है? आपके उत्तर के कुछ ये आधार हो सकते हैं। उनके पास कितनी जमीन है? उनको उधार क्यों लेना पड़ता है? उनकी कमाई के साधन क्या हैं? और उन्हें दूसरों की जमीन पर काम करने की क्या जरूरत है?
Karz लेने पर। जैसा कि आपने पढ़ा, कई बार शेखर जैसे किसान जरूरी चीजें खरीदने के लिए पैसा Karz लेते हैं। अक्सर ये पैसा बीज, Khaad और कीटनाशक खरीदने के लिए साहूकार से Karz के रूप में लिया जाता है। अगर बीज अच्छी किस्म के नहीं होते या फसल को कीड़ा लग जाता है तो पूरी फसल बर्बाद हो सकती है। बारिश पूरी नहीं होने पर भी फसल खराब हो सकती है। ऐसी स्थिति में किसान अपना उधार नहीं चुका पाते। कई बार परिवार चलाने के लिए उन्हें और पैसा Karz के तौर पर लेना पड़ता है। पृष्ठ बयासी। जल्दी ही Karz इतना बढ़ जाता है कि किसान कितना भी कमा ले, वो उसे चुका नहीं पाता। इस स्थिति में कहते हैं कि किसान Karz तले दब गया। पिछले कुछ सालों में यह किसानों की विपदा का मुख्य कारण बन गया है। कई क्षेत्रों में किसानों ने Karz के बोझ से दबकर आत्महत्या तक कर ली है। रामलिंगम और करुथम्मा। जमीन के अलावा रामलिंगम के परिवार के पास एक चावल की मिल है और बीज व कीटनाशक बेचने के लिए एक दुकान है। चावल की मिल में उन्होंने कुछ अपना पैसा लगाया और थोड़ा सरकारी बैंक से Karz लिया था। वे कलपट्टू और आसपास के गांवों से ही धान खरीदते हैं। मिल का चावल आसपास के शहरों के व्यापारियों को बेचा जाता है। इससे उनकी अच्छी खासी कमाई हो जाती है। इस पृष्ठ पर नीचे हरे भरे लहलहाते खेतों का एक चित्र दिखाया गया है। उसके नीचे लिखा है, रामलिंगम की 20 एकड़ जमीन के एक हिस्से पर रोपी गई धान की फसल Tulsi जैसे खेतीहर मजदूरों की कड़ी मेहनत का नतीजा है। इस पृष्ठ पर पीले रंग के एक बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। Tulsi और शेखर का विवरण दोबारा पढ़िए। वे बड़े किसान रामलिंगम के बारे में क्या कहते हैं? इसके साथ जो आपने रामलिंगम के बारे में पढ़ा उसे जोड़ते हुए इन सवालों का जवाब दीजिए। उसके पास कितनी जमीन है? अपनी जमीन पर उगने वाले धान का वो क्या करता है? खेती के अलावा उसकी कमाई के और क्या साधन हैं? भारत के खेतीहर Mazdoor और किसान।
कलपट्टू गाँव में Tulsi की तरह के खेतीहर Mazdoor हैं, शेखर की तरह के छोटे किसान हैं और रामलिंगम जैसे बड़े किसान हैं। भारत में प्रत्येक पाँच ग्रामीण परिवारों में से लगभग दो परिवार खेतीहर मजदूरों के हैं। ऐसे सभी परिवार अपनी कमाई के लिए दूसरों के खेतों पर निर्भर रहते हैं। इनमें से कई भूमिहीन हैं और कईयों के पास जमीन के छोटे-छोटे टुकड़े हैं। शेखर जैसे छोटे किसानों को लें तो उनकी जरूरत के हिसाब से खेत बहुत ही छोटे पड़ते हैं। भारत के 80% किसानों की यही हालत है। भारत में केवल 20% किसान रामलिंगम जैसे बड़े किसानों की श्रेणी में आते हैं। ऐसे किसान गाँव की अधिकतर जमीन पर खेती करते हैं। उनकी उपज का बहुत बड़ा भाग बाजार में बेचा जाता है। कई बड़े किसानों ने अन्य काम धंधे भी शुरू कर दिए हैं, जैसे दुकान चलाना, सूद पर पैसा देना, छोटी-छोटी फैक्ट्रियाँ चलाना इत्यादि। पृष्ठ तिरासी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पीले रंग की दो लाइनों के बीच आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। ऊपर दिए गए आंकड़ों को देखते हुए क्या आप ये कह सकते हैं कि भारत के अधिकतर किसान गरीब हैं? आपकी राय में इस स्थिति को बदलने के लिए क्या किया जा सकता है? हमने कलपट्टू में होने वाली खेती के बारे में पढ़ा। ग्रामीण क्षेत्रों में खेती के साथ-साथ लोग जंगल की उपज और पशुओं आदि पर निर्भर रहते हैं। उदाहरण के लिए मध्य भारत के कुछ गांवों में खेती और जंगल की उपज दोनों ही Aajeevika के महत्वपूर्ण साधन हैं। महुआ बीनने, तेंदू के पत्ते इकट्ठा करने, शहद निकालने और इन्हें व्यापारियों को बेचने जैसे काम अतिरिक्त आय में मदद करते हैं। इसी तरह सहकारी समिति को या पास के शहर के लोगों को दूध बेचना भी कई लोगों के लिए Aajeevika कमाने का मुख्य साधन है। समुद्र तटीय इलाकों में हम देखते हैं कि पूरे के पूरे गाँव Machli पकड़ने में लगे हुए हैं। आइए अरुणा और पारिवेलन के जीवन के बारे में पढ़कर Machli पकड़ने वाले एक परिवार के बारे में थोड़ा और जानें। ये परिवार कलपट्टू के पास पुदुपेट नाम के गाँव में रहता है। इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से में एक चित्र दिखाया गया है। ये पहाड़ी प्रदेश का एक खेत है।
इस चित्र के नीचे लिखा है, नागालैंड की Seedhi-Numa Kheti. ये एक गांव है जिसका नाम चिजामी है। ये नागालैंड के फेक जिले में है। इस गांव में रहने वाले लोग चखे संग समुदाय के हैं। वे Seedhi-Numa Kheti करते हैं। इसका मतलब है कि पहाड़ी की ढलाऊ जमीन को छोटे-छोटे सपाट टुकड़ों में बांटा जाता है और उस जमीन को सीढ़ियों के रूप में बदल दिया जाता है। प्रत्येक सपाट टुकड़े के किनारों को ऊपर उठा देते हैं जिससे पानी भरा रह पाए। ये चावल की खेती के लिए सबसे अच्छा है। चिजामी के लोगों के पास अपने-अपने Khet हैं, लेकिन वे इकट्ठे होकर एक दूसरे के खेतों में भी काम करते हैं। वे छह से आठ लोगों का एक समूह बनाते हैं और इकट्ठे मिलकर पहाड़ के एक हिस्से पर घास पतवार साफ करते हैं। जब दिन का काम खत्म हो जाता है तो सारा समूह इकट्ठे बैठकर खाना खाता है। ऐसा कई दिनों तक चलता रहता है जब तक काम खत्म नहीं हो जाता। पृष्ठ चौरासी। इस पृष्ठ पर ऊपर एक चित्र दिखाया गया है। इसमें नाव में बैठे हुए कुछ लोग मछलियां पकड़ने के लिए समुद्र के जल में जाल फेंकते हुए नजर आ रहे हैं, जबकि कुछ लोग नाव को चला रहे हैं। साथ ही तट पर कुछ महिलाएं एवं पुरुष पकड़कर लाई गई मछलियों को इकट्ठा कर रहे हैं। अरुणा और पारिवेलन। पुदुपेट कलपट्टू से ज्यादा दूर नहीं है। यहां लोग Machli पकड़कर अपनी Aajeevika चलाते हैं। उनके घर समुद्र के पास होते हैं और वहां चारों ओर जाल और कैटामरैन यानी मछुआरों की खास तरह की छोटी नाव की पंक्तियां दिखाई देती हैं। सुबह सात बजे समुद्र किनारे बड़ी गहमा गहमी रहती है। इस समय सारे कैटामरैन मछलियां पकड़कर लौट आते हैं। Machli खरीदने और बेचने के लिए बहुत सारी औरतें इकट्ठी हो जाती हैं। मेरा पति पारिवेलन, मेरा भाई और जीजा आज बड़ी देर से लौटे हैं। मैं बहुत परेशान हो गई थी। ये हमारे कैटामरैन में इकट्ठे ही समुद्र में जाते हैं। उन्होंने बताया कि आज वे तूफान में फंस गए थे।
आज जो मछलियां पकड़ी गईं, उनमें से मैंने परिवार के लिए कुछ मछलियां एक तरफ उठाकर रख दी, बाकी मैं नीलाम कर दूंगी। इस नीलामी से जो पैसा मुझे मिलता है वो चार भागों में बंट जाता है। तीन हिस्से उन लोगों में बंट जाते हैं जो मछली पकड़ने जाते हैं, बाकी एक हिस्सा उसे मिलता है जिसकी नाव और जाल वगैरह होते हैं। चूंकि जाल, कैटामरैन और उसका इंजन हमारे हैं, तो वो हिस्सा भी हमें ही मिल जाता है। हमने बैंक से उधार लेकर एक इंजन खरीदा है जो कैटामरैन में लगा हुआ है। इससे ये लोग समुद्र में दूर तक जा पाते हैं और ज्यादा मछलियां मिल जाती हैं। नीलामी में जो औरतें यहां से मछलियां खरीदती हैं, वे टोकरे भर भर कर पास के गांवों में बेचने के लिए ले जाती हैं। कुछ व्यापारी भी हैं जो शहर की दुकानों के लिए मछलियां खरीदते हैं। मैं दोपहर बारह बजे तक ही नीलामी का काम निपटा पाती हूं। शाम को मेरा पति और बाकी रिश्तेदार मिलकर जाल को सुलझाते हैं और उसकी मरम्मत करते हैं। कल सुबह सुबह दो बजे वे फिर समुद्र की तरफ चल देंगे। हर साल मॉनसून के दौरान करीब चार महीने तक वे समुद्र में नहीं जा पाते, क्योंकि ये मछलियों के प्रजनन का समय होता है। इन महीनों में हम व्यापारी से उधार लेकर अपना गुजारा चलाते हैं। इस कारण बाद में हमें मजबूरी में उसी व्यापारी को मछली बेचनी पड़ती है और हम खुद खुली नीलामी नहीं कर पाते। वे खाली महीने काटना सबसे मुश्किल होता है। पिछले साल सुनामी के कारण हमारा बड़ा नुकसान हुआ। पृष्ठ पिचासी। इस पृष्ठ पर सामने की ओर मछलियां बेचती हुई एक महिला दिखाई गई है और उनसे कुछ महिलाएं व पुरुष मछली खरीद रहे हैं। इस महिला के पीछे भी कुछ महिलाएं व पुरुष खड़े हैं और वे मछली खरीद व बेच रहे हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे पीले रंग के बक्से में आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। शेखर और अरुणा दोनों के ही परिवारों को उधार क्यों लेना पड़ता है? आपको उनमें क्या समानताएं और क्या अंतर दिखते हैं? क्या आपने सुनामी के बारे में सुना है? ये क्या होता है? इससे अरुणा जैसे परिवारों को क्या नुकसान हुआ होगा?
Gramin Kshetra में Aajeevika के साधन। Gramin Kshetra में लोग अपनी आय विभिन्न तरीकों से कमाते हैं। कुछ खेती-बाड़ी का काम करते हैं और कुछ अन्य काम करके अपनी Aajeevika चलाते हैं। खेती में कई तरह के काम शामिल हैं, जैसे Khet तैयार करना, रोपाई, बुवाई, निराई और कटाई। फसल अच्छी हो इसके लिए हम प्रकृति पर निर्भर हैं। इस तरह जीवन ऋतुओं के इर्द-गिर्द ही चलता है। बुवाई और कटाई के समय लोग काफी व्यस्त रहते हैं और दूसरे समय काम का बोझ कम रहता है। देश के अलग-अलग क्षेत्रों में ग्रामीण लोग अलग-अलग तरह की फसलें उगाते हैं। फिर भी हम उनके जीवन की परिस्थितियों में और उनकी समस्याओं में काफी समानताएं पाते हैं। पृष्ठ छियासी। लोग कैसे जिंदगी बसर करते हैं और कितना कमा पाते हैं, ये इस बात पर निर्भर करता है कि वे जिस जमीन को जोतते हैं वो कैसी है। कई लोग उस जमीन पर मजदूरों के रूप में निर्भर हैं। ज्यादातर Kisaan अपनी जरूरतों को पूरा करने और बाजार में बेचने के लिए भी फसलें उगाते हैं। कुछ किसानों को अपनी फसल उन व्यापारियों को बेचनी पड़ती है जिनसे वे पैसा उधार लेते हैं। गुजर बसर करने के लिए कई परिवारों को काम की खातिर उधार लेना पड़ता है या फिर तब लेना पड़ता है जब उनके पास कोई काम नहीं रहता। Gramin Kshetra में कुछ परिवार ऐसे हैं जो बड़ी-बड़ी जमीनों, व्यापार और अन्य काम धंधों पर फल फूल रहे हैं। फिर भी ज्यादातर छोटे किसानों, खेतीहर मजदूरों, Machli पकड़ने वाले परिवारों और गांव में हस्तशिल्प का काम करने वाले लोगों को पूरे साल रोजगार नहीं मिल पाता। अभ्यास एक। आपने संभवतः इस बात पर ध्यान दिया होगा कि कलपट्टू गांव के लोग खेती के अलावा और भी कई काम करते हैं। उनमें से पांच कामों की सूची बनाइए। दो, कलपट्टू में विभिन्न तरह के लोग खेती पर निर्भर हैं। उनकी एक सूची बनाइए। उनमें से सबसे गरीब कौन है और क्यों? तीन, कल्पना कीजिए कि आप एक Machli बेचने वाले परिवार की सदस्य हैं। आपका परिवार ये चर्चा कर रहा है कि इंजन के लिए बैंक से उधार लें कि न लें। आप क्या कहेंगी?
चार, Tulsi जैसे गरीब ग्रामीण मजदूरों के पास अक्सर अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य की सुविधाओं एवं अन्य साधनों का अभाव होता है। आपने इस किताब की पहली इकाई में असमानता के बारे में पढ़ा। Tulsi और रामलिंगम के बीच का अंतर एक तरह की असमानता ही है। क्या ये एक उचित स्थिति है? आपके विचार में इसके लिए क्या किया जा सकता है? कक्षा में चर्चा कीजिए। पांच, आपके अनुसार सरकार शेखर जैसे किसानों को कर से मुक्ति दिलाने में कैसे मदद कर सकती है? चर्चा कीजिए। पृष्ठ सत्तासी। छह, यहां दी गई तालिका को भरते हुए शेखर और रामलिंगम की स्थितियों की तुलना कीजिए। यहां पीले रंग के एक बक्से में सबसे ऊपर पहले शेखर का नाम लिखा है, उसके बाद रामलिंगम का नाम लिखा है, जबकि इस बक्से में बाईं ओर आपसे एक के बाद एक पांच प्रश्न पूछे गए हैं। इन दोनों प्रश्नों के उत्तर शेखर और रामलिंगम के संदर्भ में उनके नामों के नीचे दिए गए सफेद रंग के बक्सों में भरें। Kheti की हुई जमीन, मजदूरों की जरूरत, उधार की जरूरत, फसल का बिकना, उनके द्वारा किया गया अन्य काम। इसी के साथ नौ अध्यायों की इस पुस्तक का आठवां अध्याय यहां समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.